जैसे कि आप स्नाइपर में normally and V four on करने के बाद भी तीन राउंड फायर कर पाते हो, लेकिन अगर आप इसे ऑन कर दोगे तो आप स्नाइपर में एक और राउंड एक्स्ट्रा फायर कर पाओगे। तो हेलो गेमिंग आर्मी, स्वागत है आपका हमारी आज की इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में। आज मैं आपको बताने वाला हूँ MMC में ग्लोबल स्पेशल में जो फीचर ऐड हुए हैं उनका क्या काम है, क्योंकि बहुत सारे प्लेयर्स को इन फीचर के बारे में ज्यादा कुछ पता नहीं है। जैसे कि मैं कभी कभी कस्टम खेलता हूँ तो मैं प्लेयर से बोलता हूँ कि हेडशील्ड को ऑफ कर दे, लेकिन उन्हें पता ही नहीं रहता कि हेडशील्ड कैसे ऑफ करते हैं, और वो मुझसे पूछते हैं कि हेडशील्ड को ऑफ कैसे करें। या फिर मैं कभी कभी प्लेयर से बोलता हूँ कि वी को ऑन कर दे या फिर ऑफ कर दे या और कोई फीचर को ऑन कर दो, लेकिन वो नहीं करते क्योंकि उन्हें पता नहीं होता कि इनका क्या काम होता है। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको इन सभी फीचर्स की यूज बताने वाला हूँ, और मुझे इनमें से कुछ फीचर्स के बारे में तो पहले से पता था क्योंकि मैं mini militia classic से पहले mini militia का वर्जन फोर खेला करता था, और global specials के ज्यादातर फीचर mini militia version four से इंस्पायर्ड हैं, क्योंकि कुछ प्लेयर्स ने मुझसे कहा कि इन फीचर्स के बारे में एक वीडियो बना दो। सो गाइस बिना किसी देरी के बढ़ते हैं सीधे मेन टॉपिक की ओर। सो गाइस ग्लोबल फीचर में जो सबसे पहला ऑप्शन है वो है V4 Meta का ऑप्शन। अगर आप इसे ऑन कर देते हो तो आपको गेम में क्राउच करने में हेड शील्ड देखने को मिलेगी। अगर आप इसे ऑफ कर दोगे तो आपको गेम में बिल्कुल भी हेड शील्ड देखने को नहीं मिलेगी। और ये फीचर MMC में बिगनर्स के लिए तो बहुत ज्यादा यूजफुल है, लेकिन ओल्ड प्लेयर इसे वरिष्ठ कहते हैं। अब बात करते हैं global specials के दूसरे फीचर के बारे में, जिसको हम V4 के नाम से जानते हैं। पहले से V4 के सभी आइटम इसी में मिल जाते थे, लेकिन अब हमें इसमें केवल V4 की जितनी गन्स की एमओ मिलती है। एग्जाम्पल के तौर पे हमें नॉर्मली MP5 में 45 एमओ मिलती है। अगर हम V4 on कर देते हैं तो हमें 56 तक एमओ मिलती है MP5 में, लेकिन हमें स्नाइपर में तीन ही एमओ मिलती है V4 on करने के बाद भी, जबकि हमें चार एमओ मिलनी चाहिए थी स्नाइपर में V4 on करने के बाद। अब बात करते हैं तीसरे फीचर की, जो कि है हेल्थ रिगेन। अगर आप इसे ऑन कर लेते हो तो गेम में आपकी हेल्थ जब भी कम होगी तो ये आपकी हेल्थ को तीन गुना स्पीड से रिगेन करेगा। अगर आपकी वन या टू हेल्थ बची हुई है तो ये लगभग थर्टी सेकंड में आपकी फुल हेल्थ कर देगा। अब बात करते हैं चौथे ऑप्शन की, जो कि है बूस्ट रिगेन का। इसको ऑन करने के बाद आपकी बूस्ट खत्म होने पर दो गुना स्पीड से रिचार्ज होगी। लगभग पांच सेकंड में आपकी बूस्ट जीरो से फुल रिचार्ज हो जाएगी। अब बात करते हैं पांचवें फीचर की, जो कि है बूस्ट इंक्रीज का। इसको ऑन करने के बाद आपकी बूस्ट नॉर्मल से फोर्टी परसेंट ज्यादा चलेगी, जो कि काफी ज्यादा यूजफुल है लॉन्ग डिस्टेंस कवर करने के लिए। अब बात करते हैं छठे फीचर की, जो कि है शूट स्टेबलाइजर का। इसको ऑन करने के बाद आपके वेपन की बुलेट्स की एक्यूरेसी 50% तक बढ़ जाएगी। अब बात करते हैं सातवें फीचर की, जो कि है मिली पावर से रिलेटेड। इसको ऑन करने के बाद आपकी मिली का डैमेज गेम में दो गुना हो जाएगा। जैसे कि M4 के चार मुक्के मारने पर बंदा किल हो जाता है, लेकिन अगर आप इसे ऑन करके बंदे को दो मुक्के मारोगे M4 से तो वो किल हो जाएगा। तो आप बात करते हैं आठवें फीचर की, जो कि है हाई कैप मैगजीन का। ये एक प्रकार का डिवाइस है जो आपके मैगजीन साइज को 30% तक बढ़ा देता है। यानी कि अगर आप इसे ऑन कर लेते हो तो आपको कुछ गन्स में एक और राउंड एक्स्ट्रा फायर करने का मौका मिलेगा। जैसे कि आप स्नाइपर में नॉर्मली एंड V4 on करने के बाद भी तीन राउंड फायर कर पाते हो, लेकिन अगर आप इसे ऑन कर दोगे तो आप स्नाइपर में एक और राउंड एक्स्ट्रा फायर कर पाओगे। अब बात करते हैं नब्बे फीचर की, जो कि है फास्ट रिलोड का। जैसे कि इसके नाम से पता चल रहा है कि फास्ट रिलोड। अगर आप इसे ऑन कर देते हो तो आपके गन की रिलोडिंग स्पीड डबल हो जाएगी, जो कि काफी ज्यादा सही है। तो अब बात करते हैं दसवें फीचर की, जो कि है ग्रेनेड का। अगर आप इसे ऑन कर देते हो तो आप गेम में दो और एक्स्ट्रा ग्रेनेड कैरी कर पाओगे। जैसे हम V4 में चार ग्रेनेड कैरी कर पाते हैं, लेकिन अगर आप इसे भी ऑन कर दोगे तो आप गेम में छह ग्रेनेड कैरी कर पाओगे।
अब बात करते हैं ग्यारहवें फीचर की, जो कि है लेजर लाइट का। इसको ऑन करने के बाद आपको गेम में सभी गन्स का एम एरो रेड कलर का दिखाई देगा, बिल्कुल लेजर लाइट जैसा। ये न्यू प्लेयर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है एम लगाने के लिए। तो अब बात करते हैं बारहवें फीचर की, जो कि है डिफ्लेक्टर का। ये एक प्रकार की छोटी सी शील्ड है, जो कि हैंडगन एंड पिस्टल में वर्क करती है क्राउच करने पर। ये बुलेट से डॉच करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है प्लेयर्स की। अब बात करते हैं तेरहवें फीचर की, जो कि है हाई वेलोसिटी एमओ का। इसको ऑन करने के बाद आपकी बुलेट्स की ट्रेवलिंग स्पीड 25 परसेंट तक फास्ट एंड फार्दर हो जाएगी, वो भी बिना किसी पावर लॉस के। अब बात कर लेते हैं लास्ट और आखिरी फीचर के बारे में, जो कि है ऑटो रिलोडर का। लेकिन ये गन्स को ऑटोमेटिकली रिलोड नहीं करती है। इसका काम है कि अगर आप किसी गन्स को रिलोडिंग पर लगाकर पीठ पर टाक दोगे तो ये उसे ऑटोमेटिकली रिलोड कर देगी, वो भी बिना हाथ में लिए। सो गाइस बस इतने ही फीचर्स थे global specials में, जो मैंने आप सभी को बता दिए हैं। एंड गाइस अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है तो आपको वीडियो ज़रूर से पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। And thanks for watching this video.